वेलकम टू ब्लैक बोर्ड आज के अपने इस वीडियो में हम दुनिया के अब तक के सबसे अत्याधुनिक और खतरनाक अटैक हेलिकॉप्टर अपाचे की बात करते हैं जानेंगे कि इसकी क्या खासियत हैं जिसके वज़से इस दुनिया का सबसे लगातक लड़ा को हेलिकॉप्टर में इसको गिनाजाता है यह image देख सकते हैं यह Apache helicopter का इक image है जिसके देखने के बाद से आपको idea लग सकता है कि कितना compact और कितना बहतरीन इसका design बनाया गया है अगर roll की बात करते हैं तो यह एक adiac helicopter है जिसे United States of America ने बनाया हुआ है manufacturer Hughes helicopters, Macdonald, Douglas and Boeing defense इसको मिल के बनाते हैं यह तीनों का contribution इसका बनाने में रहा है इसके first flight 30 September 1975 30 September 1975 को हुआ था इसका जब कि introduction जो है defense में US Army के लिए properly इसको बनाया गया था April 1986 में हुआ है आपको जानके हरानी होगी कि इस helicopter का नाम 1981 के बाद Apache किया गया इसको पहले Apache group में जाना नहीं जाता था प्रैमेरी यूजर की बात करते हैं तो US की Army, Israel Air Force, Egyptian Air Force, Royal Netherlands Air Force इसके साथ UAE, Saudi Arab, India, Israel जैसे मतलब एक दरजन से ज़्यादा ऐसे देश से पूरे globe में जो कि इसका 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 करते हैं इतना यह credible helicopter है इसको कह सकते हैं इस tank से बनाया गया था कि war time में यह कभी fail नहीं हो सकता है इतना बहतरिन इसका design है इस produce 1975 से अब तक किसे बना जाता है समझे का ध्यान से लगभग 40 से 45 साल पहले इसको बनाया गया था लेकिन कितनी अच्छी इसकी design रही है कितनी अच्छी manufacturing रही है इसकी कि आज तक इसे use किया जा रहा है लगभग 2400 से जादा 2020 का यह अगड़ा है उससे जादा helicopters अब तक बनाया जा चुके है variant इसके बहुत से आपको variants अलग-लग देखने को मिल सकते है modification देखने को मिलता है specification की बात करे है crew 2 है length इसका untown feet के आसपास का है जबकि इसका height 12.5 feet लगभग 13 feet के आसपास का है empty weight इसका लगभग 5,165 kg का है और इसका maximum take-off weight 10,433 kg का है मतलब लगभग लगभग 5,000 kg का यह payload carry कर सकता है जिसके वज़से इसकी मारक शंपता और भी खतरनाक हो जाती है और भी यह dangerous बन जाता है power plant की बात करते है तो devil engine यह है twin engine दो engine इसमें काम करते है जबकि इसका जो main router diameter है वो है 48 feet का जो बहुत ही जबरदस्त इसको power generate करके देता है maximum speed इसका 293 km प्रतिगंटा है cruise speed 265 km प्रतिगंटा का है जबकि इसके range की बात करते है तो 476 km का इसका range है जहां पे अराम से attack कर सकता है और 480 km भी कहीं के आपको देखने को मिल सकता है फरी range इसका लगभग 1896 km का है और service selling 20,000 feet है मतलब 20,000 feet की उचाई से यह किसे भी target को निसाना बना सकता है उसे destroy कर सकता है गन्स की बात करते है तो 30M का एक गन इसमें install किया गया जबकि इसमें total 4 hard points है जो इसे बहुत ही घातक बनाते है इसमें hydra rocket के साथ और variant इसमें missiles के और rocket के install किया गया है अब समझ सकते हैं क्यों इसे दुनिया का अब तक का सबसे अत्याधनिक और खतरनाक helicopter मना जाता है I hope आपको सबकुस crystal clear हो गया होगा Thank you very much